चारा घोटाले में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को अब गुरुवार को सजा सुनाई जाएगी। इस मामले में लालू के साथ अन्य दोषियों की सजा पर भी फैसला गुरुवार को ही किया जाएगा। सीबीआई कोर्ट ने वकील विंदेश्वरी प्रसाद के देहांत की वजह से चारा घोटाले मामले में सजा नहीं सुनाई। दरअसल सीबीआई की विशेष अदालत ने लालू सहित 16 लोगों को दोषी पाया था। इस मामले में दोषी ठहराए गए सभी 16 लोगों को हिरासत में लेकर बिरसा मुंडा जेल भेज दिया गया था। वहीं फैसले की घड़ी करीब आने पर लालू प्रसाद ने पार्टी कार्यकर्ताओं को अनुशासन में रहने का संदेश दिया है। वहीं लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने PATNA के महावीर मंदिर में पूजा अर्चना कर उनके जल्द रिहाई की कामना की है। इस मौके पर तेज प्रताप यादव के साथ भारी तादाद में पार्टी कार्यकर्ता मौजूद थे। तेज प्रताप ने कहा कि उन्हें न्याय पर पूरा भरोसा है। उन्होंने कहा कि लालू प्रसाद के साथ कुछ गलत नहीं हो सकता है। अब सभी की नजर गुरुवार को अदालत के आने वाले फैसले पर टिक गई है। Bureau report, Punjab Kesari TV.